The internet is full of bro science, fake knowledge, half information, or propaganda. Your quest of reliable, authentic health information ends here. So subscribe this channel and hit the bell icon and you never have to go anywhere else ever again.
Hello everyone, नमस्कार, आदाब, सत श्री अकाल। कैसे हैं आप दोस्तों? मैं हूं डॉक्टर परमजीत, आप देख रहे हैं Dr.Education. आज हम बात करेंगे कि आपको sugar diabetes क्यों हो गई या क्यों हो सकती है। सबसे बड़ा कारण आपकी lifestyle है, आपकी जीवन शैली है, आप कहाँ गलती कर रहे हो, कर रहे हो सकते हो। आज उस टॉपिक पे बातचीत होगी। तो आपने अब तक हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो कर लीजिए। तो आज की बातचीत समझ लीजिए, diabetes में खाने पीने का क्या रोल है, कार्बोहाइड्रेट काउंटिंग और उसके पोर्शन उसको कितना रखना जरूरी है, बैलेंस डाइट का कितना बड़ा रोल है, आपके मील कोऑर्डिनेशन और दवाइयों के समय के क्या लेना देना है, शक-, sugar वाली चीज़ें, मीठी चीज़ें आपको कितनी अवॉइड करनी ज़रूरी हैं और दवाइयों को मैनेज करना कितना इंपॉर्टेंट है, इफेक्टिवनेस कहाँ पे आ जाती है कि कुछ दवाई काम नहीं करती है, कुछ दवाई काम करती है, और कब आपको बहुत इंपॉर्टेंट है खतरे वाली बात आ सकती है अगर आप ध्यान ना दें, और अगर आप एक्चुअली में बहुत बीमार महसूस कर रहे हैं, कोई कॉम्प्लिकेशन है तो उसको कैसे पहचानें और किसे क्या स्टेप्स उठाएं, और अल्टीमेटली कब अभी का कभी कभी अगर आप बीमार हो गए तब आप क्या करें, दवाई कंटिन्यू करें, दवाई बंद करें, दवाई बढ़ाएं, तो वो सब चीज़ों के बारे में समझाएंगे आपको। और अल्टीमेटली मील प्लान कैसे प्लान करें, कैसे उससे स्टिक करें। मेंस्ट्रुअस अगर फीमेल्स हैं, उनको मेंसेस हो रही हैं तो मेंसेस के दौरान sugar लेवल, खाने लेवल, उसमें क्या चेंजेस आते हैं, मीनोपॉज के दौरान क्या चेंजेस आते हैं जब उनके पीरियड्स आने बंद हो जाते हैं, diabetes और स्ट्रेस का क्या नाता है, और जब अगर स्ट्रेस है तो कैसे काम करें। आगे बात करेंगे इन सारे टॉपिक्स पे, तो प्लीज़ बने रहिए, आखिरी तक ये वीडियो देखना है। अगर आपको diabetes, आपके परिवार में किसी को diabetes है तो ये बहुत ज़रूरी वीडियो है आपके लिए। तो ये बात करते हैं, सब्सक्राइब कर लीजिएगा चैनल को और शेयर का बटन दबा दीजिएगा। याद रखिए ये सारी जानकारी जो इस चैनल पे होती है ये नेशनल Medical Library से वेरीफाइड होती है और बहुत ही ऑथेंटिक इन्फॉर्मेशन होती है, ये साइंटिफिक चैनल है। सो, नमस समझ समझते हैं कि sugar में फूड का कहाँ इंपॉर्टेंट है diabetes में। देखो, हर आदमी खाना खाता है, सोचता है कि मैं हेल्दी खा रहा हूँ, मैं तो अच्छा खाना खा रहा हूँ, पर यहाँ सिर्फ खाने की क्वालिटी और नहीं, उसमें क्वांटिटी भी मैटर करती है। healthy eating एक बहुत इंपॉर्टेंट पार्ट है, sugar है या नहीं है दोनों केस में। अगर आपको diabetes है तो आपके लिए बहुत ही ज़रूरी हो जाता है कि आप ये समझें कि आपका ही नहीं, आप जो खा रहे हैं उसमें कितना sugar है और वो आपके, आपकी ब्लड sugar लेवल को कैसे अफेक्ट करेगा। तो टाइप ऑफ फूड मैटर करता है, साथ ही उसका क्वांटिटी भी मैटर करता है, कितना खा रहे हो, how much do you eat, और किस तरीके का कॉम्बिनेशन है वो भी मैटर करता है। ठीक है, तो समझते हैं इसको क्या बोल रहे हैं। सबसे इंपॉर्टेंट चीज है कार्बोहाइड्रेट्स। कार्बोहाइड्रेट्स ये वो चीज है जो टूट के अल्टीमेटली ग्लूकोज, फ्रक्टोज, सुक्रोज जैसे sugar बनती है और ये sugar अल्टीमेटली आपके खून में जाके ब्लड sugar लेवल बढ़ाती है। तो ऐसे लोग जो sugar के पेशेंट हैं, sugar की दवा लेते हैं, या जैसे कि टाइप 1 diabetes या इंसुलिन डिपेंडेंट है, इंसुलिन लेते हैं, इनके लिए बहुत ही जरूरी हो जाता है, अति आवश्यक है कि वो अपने खाने में कार्बोहाइड्रेट्स के को पहचाने भी कि किस फूड में कितना कार्बोहाइड्रेट है और उसकी क्वांटिटी को मॉनिटर करें, कम करें, पोर्शन कंट्रोल करें, बहुत जरूरी है।
ताकि आपका कहीं sugar लो ना हो जाए, कहीं sugar हाई ना हो जाए, कहीं पे sugar जो है आपकी प्रॉब्लम ना करे। सो पोर्शन अप्रोप्रिएट आपके ईच फूड टाइप के ऊपर होगा और मील प्लानिंग को आपको समझना पड़ेगा। इसके लिए आप वजन को यूज कर सकते हैं, कप को यूज कर सकते हैं, वेइंग स्केल को यूज कर सकते हैं, मगर पोर्शन जो है वो आपको समझना पड़ेगा। पोर्शन की बात का क्या मतलब है? यानी कि आपके जो खाने की प्लेट होगी उस खाने की प्लेट में केवल राइस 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 या केवल रोटी रोटी ब्रेड ब्रेड ऐसा नहीं होना चाहिए। सो, आ, देखिए रोटी जो होनी चाहिए उसका एक हिस्सा होना चाहिए जो 25 30 या ज़्यादा से ज़्यादा 40% आपका खाने का हिस्सा हो। सो एवरी मील में, हर खाने में बैलेंस होना ज़रूरी है। कोई एक आधा मील हो गया कोई बात नहीं, बट बैलेंसिंग इज इंपॉर्टेंट। मतलब कि आपके खाने पीने के उसमें कुछ वेजिटेबल्स होना ज़रूरी है, कुछ अमाउंट ऑफ प्रोटीन्स होना ज़रूरी है, हेल्दी फैट्स अगर हो तो ठीक है, नहीं हो तो वो प्रोटीन वेजिटेबल दूसरे फोर्सेस में आ जाते हैं। और फिर आता है कि कॉम्प्लेक्स कार्बोहाइड्रेट्स हो, स्टार्च हो, कॉम्प्लेक्स कार्बोहाइड्रेट बहुत इंपॉर्टेंट है कि आप कार्बोहाइड्रेट्स का टाइप चूज करें। सिंपल नहीं यूज करना है, कॉम्प्लेक्स यूज करना है। कॉम्प्लेक्स में आप फ्रूट्स यूज कर सकते हैं, होल ग्रेन्स यूज कर सकते हैं, होल ग्रेन ब्रेड यूज कर सकते हैं, फाइबर की रोटी, होल ग्रेन रोटी, गेहूं की रोटी यूज कर सकते हैं, बाजरे की रोटी, जवार की रोटी, मिक्स आटे की रोटी, मल्टीग्रेन रोटी, मल्टीग्रेन ब्रेड, ये सब यूज कर सकते हैं। लेकिन ये सारा सिर्फ रोटी नहीं खानी है कि आपके खाने में आधा हिस्सा रोटी है और जरा सी सब्जी है, वैसा नहीं खाना है। रोटी शुड बी लेस देन, आपका अगर diabetes है तो लेस देन 40% आपके प्लेट का रोटी होना चाहिए, 25% होगा तो भी चलेगा। उसके लिए अलग अलग sugar लेवल जितनी है, आपका वजन कितना है, उस पर डिपेंड करेगा कि आपकी कितनी होनी चाहिए। आप अपने स्पेसिफिक लेवल के लिए अपने डॉक्टर से बात करें, अपने डाइटिशियन से बात करें कि मुझे कितनी रोटी या कितनी कार्बोहाइड्रेट परसेंटेज वाइज एक फूड एक बार में लेना चाहिए। अब खाने में टाइमिंग बहुत इंपॉर्टेंट है। ऐसा ना हो कि पूरा दिन कुछ नहीं खाया और सीधा रात को खाना खाया, दिन में एक ही बार खाना खाया। Diabetes वाले लोग या जिनको diabetes का रिस्क है उनके लिए अच्छा नहीं है, उनके लिए दिक्कत हो सकती है। इंटरमिटेंट फास्टिंग भी diabetes वाले लोगों के लिए डेंजरस हो सकती है, जिसमें उनका sugar लो रह सकता है। यानी कि भूखा रहना, मील स्किप करना आपके लिए अच्छा नहीं है। आपको स्मॉल फ्रीक्वेंट मील्स लेना चाहिए। एक बार में बहुत सारा खाना आपके लिए अच्छा नहीं है, वो भी इंसुलिन स्पाइक करेगा, diabetes और इंसुलिन रेजिस्टेंस में आपको प्रॉब्लम करेगा। अगेन डाइटिशियन या अपने डॉक्टर से डिस्कस करके अपनी खाने पीने का शेड्यूल भी बनवा सकते हैं आप। और खाने पीने में आपको ऑब्वियस सी बात है मीठा नहीं खाना, ये नहीं कि थोड़ा सा तो गुड़ लेता हूँ, थोड़ा सा मीठा खाना मेरे को अच्छा लगता है, थोड़ी चॉकलेट अच्छी लगती है, तो फिर sugar आपकी कंट्रोल में नहीं आ पा रही होगी। तो ऐसा है तो फिर आपको ध्यान रखना है। इसमें सोडा, जूसेस, स्पोर्ट्स ड्रिंक, गन्ने का जूस, ये सब चीज़ें इसी में आती हैं। मीठा, sugar स्वीटेंड बेवरेजेस अपने आप में बहुत ही sugar लेवल बढ़ाने वाली होती हैं। उसमें सिंपल कार्ब्स होते हैं, यही सिंपल कार्ब्स हैं जिनमें चीनी का इस्तेमाल होता है, जिसमें चीनी, गुड़, जो शक्कर, ऐसी चीज़ों का खंड, मिश्री, इन सब का इस्तेमाल किया गया है। वो सब चीज़ें आपकी सिंपल sugar होती हैं, कॉम्प्लेक्स कार्ब्स नहीं होती। कॉम्प्लेक्स कार्ब्स का मतलब है आपके शरीर को मेहनत करके उसको तोड़ के उसमें से sugar निकालनी पड़ेगी। सिंपल कार्ब्स का मतलब है जिसमें सीधा सीधा ग्लूकोज डाल रहे हो शरीर में, उसमें कुछ नहीं करना पड़ता है शरीर को, तो तप से sugar बढ़ाती है, पट से आपकी sugar लेवल और इंसुलिन लेवल बढ़ जाएगा। सो ऐसी चीज़ें अवॉइड करें।
दवाइयों को मैनेज करना बहुत ज़रूरी है। आज खासकर अगर आप इंसुलिन ले रहे हैं या कोई भी sugar की दवा ले रहे हैं, उनका काम एक ही काम है कि आपकी sugar लेवल कम करें। अगर आपकी sugar नहीं खुद से कम हो रही, आप डाइट और एक्सरसाइज अगर करते हैं उससे भी आपकी sugar लेवल थोड़ी कम होगी, उसके ऊपर दवा लेते हैं उससे भी sugar लेवल कम होगी। किसी दिन डाइट एक्सरसाइज नहीं करी sugar लेवल बढ़ जाएगी, किसी दिन दवाई नहीं खाई sugar लेवल बढ़ जाएगी। अगर रोजाना डाइट एक्सरसाइज कर रहे हैं sugar लेवल जो लेवल चाहिए उससे लो जा रही है तो दवाई कम करनी पड़ेगी। सो ये एक मैनेजमेंट वाली बात है, ठीक है, मैनेजमेंट वाली बात है। वैसा ही मैनेजमेंट आपको अपने डॉक्टर के साथ मिल के करना है। थोड़ा नॉलेज आपको होना चाहिए, थोड़ा आपके डॉक्टर को आपको देना चाहिए। It's very important कि आप अपनी दवाई को समय से लें और उसी डोज में लें। अगर कम करते हैं तो अपने डॉक्टर को बता के करें, वरना क्या हो जाएगा, sugar लेवल क्यों ऊपर नीचे हो रही है आपको डॉक्टर को समझ नहीं आएगा, वो डॉक्टर दवा बढ़ा देगा या कम करेगा और फिर आपकी sugar ज्यादा कम हो जाएगी, बेहोश हो जाओगे, ज्यादा बढ़ जाएगी, कीटोसिस में चले जाओगे, साइड इफेक्ट्स होगा, बॉडी में डैमेज होगा। सो sugar लेवल दवा कम ज़्यादा अपने डॉक्टर से बात करके करें और sugar लेवल मॉनिटर करें। खाली पेट sugar ज़रूर चेक करें, डेली नहीं तो एक दिन दो दिन छोड़ के खाली पेट की सुबह की sugar देखनी चाहिए आपको। वैसे खाना खाने के बाद भी देखनी चाहिए, बट खाली पेट ज़्यादा जरूरी होती है मेरे हिसाब से। टाइमिंग और साइज ऑफ डोज एक इंपॉर्टेंट होता है। अगर आप इंसुलिन यूज करते हैं तो कई ऐसे केसेस मैंने खुद ने देखे हैं जहां पे इंसुलिन को बाहर रख दिया, फ्रिज में नहीं रेफ्रिजरेट किया, सही टेम्परेचर पे नहीं रखा और वो क्या हो गया, उसका कलर चेंज हो गया, अब वो काम नहीं कर रही है, वो एक्सपायर हो गई है। ऐसे केसेस में आपने इंसुलिन लगाई फिर भी आपकी sugar जो है सीधा 200, 400, 500, 600 यहाँ तक पहुंच गई और आपको चक्कर आ रहे हैं, आपको कीटोसिस हो रहा है। सो ऐसे में आपको ध्यान रखना है कि आप जो इंसुलिन यूज कर रहे हैं वो सही जगह स्टोर कर रहे हैं, उसकी फिजिकली देख के अगर आप उसको गलत दिख रहा है, दाने दाने दिख रहे हैं, कुछ गड़बड़ दिख रहा है, तो अपने डॉक्टर से बात करें कि भाई ऐसा है कि ऐसे में सही है या गलत है, ठीक है। और डोजेज भी आपको गिन के लगाना, ये नहीं कि कुछ भी हिसाब से अंदाजे से लगा लेता हूँ, गलत है। तो इसमें कॉशन रखना बहुत ज़रूरी हो जाता है। अगर आपको कोई नई दवा या नया टेस्ट या नया कोई कोलेस्ट्रॉल की दवा कोई नई यूज़ कर रहे हो तो ऐसे में आपको अपने डॉक्टर से बात करनी है, क्योंकि उसके वजह से आपके, या कोई ऑल्टरनेट मेडिसिन यूज़ कर रहे हो, कोई आयुर्वेदिक दवा यूज़ कर रहे हो, अश्वगंधा यूज़ कर रहे हो, तो उससे sugar बीपी कंट्रोल होने में फायदा होता है। लेकिन ऐसा ना हो कि आपकी दवा से आपका sugar वैसे ही बहुत लो साइड रह रहा था, सत्तर अस्सी रह रहा था और अश्वगंधा ऐड किया आप साठ रहने लग गए, आप चक्कर आ गए आपको, तो ऐसा भी नहीं होना चाहिए। और एक्सरसाइज के बारे में हमारा एक वीडियो हमने बनाया था diabetes एंड एक्सरसाइज, जिसमें हमने समझाया है कि sugar लेवल अगर आपकी लो है तो एक्सरसाइज कब कितने लो पे ना करें, वो जरूर चेक करें वीडियो। और अगर आप बीमार हैं, किसी भी प्रकार की बीमारी में sugar लेवल बढ़ता है, स्ट्रेस होता है, कि टेंशन होता है, तब sugar लेवल बढ़ता है, because आपकी बॉडी में हार्मोन सिक्रीट होता है कॉर्टिसोल। कॉर्टिसोल नाम का हार्मोन जो है वो sugar लेवल बढ़ा देता है और जब तक स्ट्रेस में रहोगे तब तक sugar लेवल बढ़ जाएगा और diabetes के कॉम्प्लिकेशंस बढ़ेंगे। अगर आप बीमार हैं तो आराम करें, आप प्लान करें, उसी दिन जाके उल्टा सीधा शुगरी चीज़ें ना खाएं, उस दिन अपनी sugar की मॉनिटरिंग ज़्यादा करें, ज़्यादा चेक करें sugar, और अपने मेडिसिन को, अपने इंसुलिन को अपने डॉक्टर से बात करके उस दिन के उस टाइम के दौरान एडजस्ट करें। कई बार ऐसा होता है जब बीमार हो जाते हैं, इन्फेक्शन हो जाता है, तो कुछ दिनों तक sugar या तो हाई रहने लगती है या लो रहने लगती है, उस केस में दवाई ऊपर या नीचे करनी पड़ती है, डिपेंड्स ऑन the infection, किस प्रकार का इन्फेक्शन है उस पर डिपेंड करता है। सो, दवाइयां आपको बिल्कुल, अगर मान लीजिए किसी को उल्टी हो रही है, किसी को नोजिया, वॉमिटिंग, लोअर और लूज मोशन हो रहे हैं, तो ऐसे केस में sugar लेवल बहुत लो होने का रिस्क होता है। तो ऐसे केस में अपनी दवाई बंद खुद से ना करें, अपने डॉक्टर से बात करें, वो डॉक्टर बताएगा sugar लेवल इतनी है तो दवा मत लेना, उतनी है तो ले लेना, तो वो अपने डॉक्टर के कॉन्टैक्ट में रहें। आज के डेट में ऑनलाइन कंसल्टेशन होते हैं, ऑनलाइन कनेक्ट रहें अपने डॉक्टर से, और फिजिशियन से बात करनी है तो आप हमसे बात कर सकते हैं। Sugar कम होने का रिस्क रहता है तो याद रखें अपना इंसुलिन लेने वालों के लिए ज़्यादा रिस्क रहता है। और यूरिन अगर आपका sugar ज़्यादा हो जाता है तो यूरिन में आपके कीटोन्स आने लगते हैं, तो कीटोन बॉडीज मेजर करने के लिए यूरिन की डिपस्टिक आती है या, या यूरिन टेस्ट करके आप करा सकते हैं, वो भी एक ऑप्शन होता है, अपने डॉक्टर से मिलकर ये बात कर सकते हैं। अपने मील प्लान पे जरूर ध्यान रखिए, मील अपना सही समय पे लें। कोई भी स्नैक वाली चीज़ें, कोई भी सूप हो गया, स्नैक हो गया, जेलेटिन हो गया, कैंडी हो गया, कोई मिठाई हो गई, कोई
नहीं नहीं क्रिसमस वाली। नहीं पापा को फर्स्ट दूंगा।
क्या बाबू?
मेरे पास मैंने क्रिसमस ट्री बनाया।
वन मिनट रुक जाओ, पापा अभी आता है, ठीक है?
ठीक है।
हम्म, हाँ, तो कोई भी क्रैकर, कोई जेलेटिन, कोई भी चीज़ अगर आप ऐसी कोई मिठाई, बर्थडे केक आप खा लेते हैं, उससे sugar बिगड़ सकती है, तो ध्यान रखें, क्वांटिटी कम रखें, या फिर अपने डॉक्टर से बात करें कि भाई मेरे sugar लेवल के हिसाब से मैं खा सकता हूँ थोड़ा बहुत या नहीं कभी कभी। तो स्पोर्ट्स ड्रिंक भी और बाहर बाहर जो दूसरी एनर्जी ड्रिंक्स होती हैं उनमें भी sugar होती है, ध्यान रखें। अच्छा, फीमेल्स में अगर मेंस्ट्रुअल प्रॉब्लम होती है तो ऐसे केस में हार्मोनल लेवल फ्लक्चुएट होते हैं और sugar लेवल्स भी फ्लक्चुएट हो सकते हैं। आप इसको एक हर बार सिमिलर पैटर्न हो सकता है, तो आपको उस दौरान अपना month to month sugar level जरूर ट्रैक करना है, ताकि आप प्रिडिक्ट कर सको कि भी ऐसा मेरे साथ होता है, जब भी मेंसेस वाला टाइम होता है sugar जो है वो 10 लेवल 20 लेवल कम हो जाती है, और आपके डॉक्टर बताएंगे कि ड्यूरिंग योर मेंसेस आप ऐसा करो, ये दवाई कम कर दो, वो करो, ये करो, ये मत खाओ, वो कर लो। So that is also important, sugar level can become low during that time. Okay, so sugar आपको रेगुलर चेक करनी पड़ेगी, डॉक्टर से बात करना पड़ेगा। और कई बार कंफ्यूजिंग हो जाते हैं मेंसेस या इवन मीनोपॉज वाले टाइम पे, जब आपके मेंसेस बंद हो गए हैं तब भी आपकी sugar फ्लक्चुएट हो सकती है, लो हो सकती है, तो sugar वाली दवाई आपको कम करनी पड़ सकती है। तो अपने sugar रेगुलर चेक करें, अपने डॉक्टर से बात करें। अगर आप कोई बर्थ कंट्रोल पिल ले रहे हैं तो नॉर्मली तो वैसे वो डॉक्टर diabetes के ऊपर कोई मेजर चीज़ नहीं करती, मगर कुछ oral contraceptive blood sugar level बढ़ा सकती हैं कुछ वुमेन में, तो आप अपने डॉक्टर से बात करके कभी-कभी अपना sugar लेवल जरूर चेक करें उस दौरान। स्ट्रेस, मैंने जैसे बताया, कॉर्टिसोल लेवल बढ़ा देगा और स्ट्रेस लेने से आपका sugar बढ़ेगा, तो yoga, meditation, exercise, relaxation techniques आपको यूज करनी चाहिए। जब भी आप स्ट्रेस हो, इसी चीज़ों में सबसे ज़्यादा फायदा है, नहीं तो अल्टीमेटली आप डॉक्टर से बात करके स्ट्रेस की दवाइयाँ कुछ समय के लिए ले सकते हैं। स्ट्रेस की दवाइयाँ, स्ट्रेस में सबसे इंपॉर्टेंट आपके लिए होता है योगा, एक्सरसाइज और अच्छी नींद और अच्छा खाना। स्ट्रेस ईटिंग गलती से ना करें। तो ये बेसिक अगर आप ध्यान में रखेंगे तो diabetes का ट्रीटमेंट कर पाएंगे अपने डॉक्टर से मिलकर। याद रखिए, दवाइयों पे इंडिविजुअल वीडियोस बाद में आएंगे कि कौन सी दवा का क्या साइड इफेक्ट्स हैं, क्या नहीं है। अपने डॉक्टर खुद ना बने, अपने डॉक्टर अपने फिजिशियन से बात करें और हमसे कंसल्ट करना चाहें तो ये नंबर दिया है या इस वेबसाइट पे जाके आप बात कर सकते हैं। अगर इस चैनल को अब तक सब्सक्राइब नहीं किया तो कर लीजिए। मैं हूं डॉक्टर परमजीत, आप देख रहे हैं Dr.Education. Stay connected, stay healthy.